मित्रों जै मातादी कैसे हैं आप सब ये बताने के लिए कमेंट में जै मातादी जरू लिखें मातारानी आप सभी का कल्यान करेंगे मित्रों हिंदु पंचांग के अनुसार कार्तिक मास के क्रिश्ट पक्ष की त्रयोदसी तिथी को धन तेरस का त्योहर मनाया जाता है इस दिन भगवान धनवंतरी माता लच्मी और भगवान कुबेर की पूजा करने का विधान है माननता है कि धन तेरस के तिन कुछ नई वस्ट में खरीदने का महत्त्व होता है इस दिन खरीरदारी करने से घर में धन का आगमन होता है चाहिए कि इस दिन कौन सी वस्ट में खरीदना चाहिए और कौन सी वस्तुमों को नहीं खरिदना चाहिए जानेंगे इस वीडियो में लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर करेंगे और जादे से जादे सीर करेंगे मित्रों आपको बता दे कि धान तेरस के दिन सोने चांदी बरतन जाड़ू और धानिया खरीदना बहुत ही सुब होता है इन सब वस्तुओं को खरीदने से मता लच्मी और भगवान कुवेर की क्लिपा प्राप्त होती है और घर में लच्मी सदा निवास करती हैं लेकिन धान तेरस के दिन भूल कर भी एलमुनियम इस्टील लोहा प्लास्टी चीनी मित्टी के बरतन भूल कर भी नहीं खरीदना चाहिए अगर भूल कर भी इन वस्तुओं को खरीदते हैं तो घर में सुक सम्रिद्धी धान बैभाव सब खत झाल